Hey guys, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है Fix My Design के एक और नए एपिसोड में। आज का जो एपिसोड है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो के लिए मैंने सिलेक्ट किया है एक e-sports poster design और ये जो डिज़ाइन है ये हमें भेजा है आरफीन ग्राफ ने। I hope I am saying your name correctly. पहले ही मैं आपको बता दूं कि मैंने इस टाइप के डिज़ाइंस बहुत ही कम बनाए हैं, मतलब ऑलमोस्ट ना के बराबर। तो मेरा एक्सपीरियंस कुछ खास है नहीं ऐसे स्टाइल में, but it was challenging to redesign it और इसे रीडिज़ाइन करते वक्त मुझे बहुत सारी चीज़ें सीखने मिली। So it was quite a lot of fun. तो चलिए सबसे पहले इस डिज़ाइन को एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि इसे किस तरीके से और ज़्यादा बेटर किया जा सकता है। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेक श्योर कि इस वीडियो को लाइक कर देना। एम करते हैं 2000 लाइक्स का और 50 कमेंट्स का इस पर्टिकुलर वीडियो पे, एंड I I know आप लोग कर दोगे। तो अब बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो चलिए सबसे पहले तो एनालाइज करते हैं इस डिज़ाइन को, देखते हैं इसमें क्या-क्या इश्यूज़ है। वैसे तो कुछ इश्यूज़ है जो मुझे पहले ही नज़र में जो खटक रहे हैं वो है जो फॉन्ट आपने सिलेक्ट किया है, इस फॉन्ट को अच्छे वे में थोड़ा और यूज़ किया जा सकता था, बट आपने जो कर्निंग ऐड किया है ना इसमें, वो ऐसे टाइप के लंबे फॉन्ट्स में ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही है और यूजुअली नहीं दिखती। सो मेक श्योर करें कि अगर आप बहुत ज़्यादा कर्निंग यूज़ करने वाले हो अपने फॉन्ट में तो वो कोई चौड़ा फॉन्ट हो। लंबे फॉन्ट्स में यूजुअली कर्निंग ज़्यादा अच्छी नहीं दिखती। जा आ, बात रही अगर वो सिनेमैटिक हो तब ठीक है, कोई सिनेमैटिक पोस्टर वगैरह बना रहे हो तब वो एक्सेप्शनल है, बट ऐसे टाइप के डिज़ाइंस में ऐसी कर्निंग सही नहीं लग रही है। और स्पेशली आपने जो ये स्ट्रोक भी ऐड किया है ना पीछे, it's not going with the complete vibe of the design, क्योंकि ये एक स्पोर्टी डिज़ाइन है e-sports का, तो थोड़ी सी स्पोर्टी फॉन्ट अगर आप यूज़ करते तो बेटर लगता है। जैसे आपने ये ट्वेंटी फिफ्थ जून लिखने के लिए जैसा फॉन्ट यूज़ किया है काफ़ी स्पोर्टी है, so that is looking nice. But यहाँ पर एक बहुत ही मेजर इश्यू है ना कि आपने तीन चार अलग अलग फॉन्ट यूज़ किया है, जैसे कि ये पहला एक फॉन्ट, दूसरा, तीसरा ये लोगो वाला फॉन्ट और चौथा यहाँ पर। तो भाई चार फॉन्ट एक डिज़ाइन में बिल्कुल भी यूज़ मत करो, मैक्सिमम दो फॉन्ट्स यूज़ करो, दो फॉन्ट कॉम्बिनेशन यूज़ करो। और भाई अगर मतलब मजबूरी रही तो तीन यूज़ करो, और अगर चार यूज़ करना पड़ा तो भाई हाथ काट लो, चार कभी नहीं यूज़ करना, दो is more than enough. So that is like a thumb rule, तो हमेशा याद रखना। डिज़ाइन की जब तक ऐसी नेसेसिटी नहीं हो कि भाई आपको तीन जाना ही पड़ेगा तो ठीक है, बट तीन से ज़्यादा तो मत जाना, आपका डिज़ाइन ख़राब लगेगा। और एक चीज़ जो बहुत बड़ी एक इशू मैंने नोटिस किया, आपने जिस वे में डिज़ाइन किया है ना, आपने मुझे पता नहीं क्यों, जैसे फॉर एग्जांपल ये लोगो है तो इस लोगो को कलर करने के लिए आपने यहाँ पर एक सॉलिड फिल कलर ऐड किया और फिर से फिर इसे क्लिप मास्क कर दिया। तो चलिए मान लिया यहाँ से आप इजीली इसका कलर चेंज कर सकते हो वगैरह, but this is the wrong method. आप सिंपली इसे सिलेक्ट करके एफएक्स में जाके कलर ओवरले में जाके कलर ऐड कर सकते थे, right? You can add whichever colour that you want.
बट आपने पता नहीं ये एक एक्स्ट्रा स्टेप क्यों लिया है और आपने ये चीज़ बहुत सारी जगह पे की है, so that is very wrong. तो ऐसा मत कीजिए, that is a wrong method of creating things. And और एक चीज़, आपने जो इमेज लिया है ना वो बहुत ज़्यादा आपका जो डिज़ाइन है, जो लेआउट है उसको बहुत ज़्यादा कवर कर ले रहा है। उसका जो इमेज का जगह है वो आपने बहुत ज़्यादा कवर कर लिया है पूरे पोस्टर में, so that is not looking good. और एक चीज़, क्योंकि ये चैम्पियन है जो जीता है ये ट्रॉफी, तो आपने ये जो शेडो ग्रेडियंट इसके ऊपर ऐड किया है ना, इससे ये पूरी ट्रॉफी ही छुप जा रही है, सिर्फ इसका मुंह ही हाईलाइट हो रहा है, बाकी पूरा ना ये शेडो के पीछे चले जा रहा है। So that is not looking good. Next thing, एक अच्छी चीज़ आपने की जो मुझे सही लगी वो है जो कॉन्फेटी पे आपने मोशन ब्लर डाला ना, वो काफ़ी मुझे सही लगा। कलर भी डाला है और मोशन ब्लर भी डाला है, so that is really nice. और कॉम्पोजिशन काफ़ी सही है। और आपने जो बैकग्राउंड ऐड किया, फिर उसकी जो लेवल्स है वो कम कर दी उसे डार्क करने के लिए, तो दैट इज़ रियली नाइस। और वो काफ़ी ज़्यादा मतलब पर्सपेक्टिव से भी मैच हो रहा है, so it's really nice thing. But मैंने कोशिश की है इसे रीडिज़ाइन करने की, थोड़ा और बेटर बनाने की, तो चलिए देखते कि वो मैंने कैसे किया। तो सबसे पहले तो मैंने स्टार्ट किया by building by creating a new document obvious. और हाँ, बाय द वे, ये जो डिज़ाइन मैं आपको बताऊंगा ये ब्रेकडाउन मेथड के थ्रू बताऊंगा, क्योंकि अगर मैं इसे बनाने बैठूँ तो बहुत सिंपल है बट बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। आपको बस एक आइडिया मिल गया कि मैंने कैसे डिज़ाइन किया है, तो आप खुद भी डिज़ाइन कर सकते हो, या तो मैंने प्रोजेक्ट फाइल दी है डिस्क्रिप्शन में, जाके चेकआउट करके उसके साथ प्ले अराउंड कर सकते हो, चीज़ें को इधर उधर कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है। एनीवेज, तो स्टार्ट किया मैंने एक कलर फिल ऐड करके ब्लैक, एंड फिर मैंने क्या किया, मैंने जो ये टेक्स्ट है ये ऐड किया है जो कि है वेलोरेंट मास्टर्स, जो आपने यहाँ पर टेक्स्ट लिया था। जो फॉन्ट मैंने यूज़ किया है वो है चैम्पियन गॉथिक, और इसे इस तरीके से स्लांट करके, अब यहाँ पर भी मैंने लंबा फॉन्ट यूज़ किया है, बट यहाँ पर कर्निंग देखो मैंने इसकी कितनी पास रखी है, ऑलमोस्ट ज़ीरो पे रखी है, या कम भी कर सकते हो, इतनी ज़्यादा नहीं, बट माइनस टेन समथिंग भी रख सकते थे। But that is how you can use kerning with this type of font. और फिर क्या मैंने ऐड किया, फिर ऐड किया है मैंने ये ब्रश स्ट्रोक। तो अब मैंने क्या किया ना, इस पूरे डिज़ाइन के बैकग्राउंड को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। यहाँ पर ये ब्रश ब्रश स्ट्रोक है और यहाँ पर ये फॉन्ट्स है। ब्रश स्ट्रोक्स मैंने सिंपली गूगल से डाउनलोड किए थे, गूगल पीएनजी सर्च करके, और इस पर बस एक कलर ओवरले ऐड कर दिया। इन रियल कुछ ऐसा दिखता है ये ब्रश स्ट्रोक। तो ऐसे मैंने पीएनजी डाउनलोड कर लिए और इन्हें प्लेस करके इस पर एक कलर ओवरले ऐड कर दिया। It's very simple. फिर मैंने एक यहाँ पर भी ऐड कर दिया इस कॉम्पोजिशन को थोड़ा और बैलेंस करने के लिए। फिर हमने ऐड किया यहाँ पर टेक्स्ट, जो चैम्पियन टेक्स्ट आपने यहाँ पर लिखा है वो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया, ताकि अभी इस फॉन्ट के साथ ये फॉन्ट जो है वो थोड़ा और बैलेंस रखे। फिर हमने ऐड किया एक ग्रंज स्क्रैच टेक्सचर। आपको अगर ये जो स्क्रैचेस के टेक्सचर्स है वो डाउनलोड करने हैं तो मेरी वेबसाइट पर आपको पूरा पैक मिल जाएगा, फ्री है, डाउनलोड करो, मज़े करो। तो वहाँ से मैंने यूज़ किया है ये थोड़ा सा टेक्सचर ऐड करने। फिर हमने ऐड किया ये प्लेयर को, जो आपने प्लेयर यहाँ पर लिया था, बट जैसे कि आप देख सकते हो आपने बहुत ज़्यादा इमेज यहाँ पर कवर किया था, मैंने काफ़ी कम इमेज सॉरी कम लेआउट कवर किया है, छोटा रखा है प्लेयर को। और तो और मैंने यहाँ पर कोई शेडो ऐड नहीं की है, मैंने सिंपली एक लेयर मास्क क्रिएट करके ग्रेडियंट अप्लाई किया है। तो वो मैं बता देता हूँ कि मैंने कैसे किया। कंट्रोल जे प्रेस करेंगे इसे डुप्लीकेट करने के लिए, इसे हाइड कर देता हूँ अभी के लिए, और इससे मैं कर देता हूँ डिलीट लेयर मास्क। तो ये था हमारा प्लेयर का इमेज। इस पर मैंने ऐड किया है drop shadow with this following properties that you can see. तो मैंने शेडो को ब्लैक नहीं रखा है, जो हमारा बैकग्राउंड का कलर है उसे कॉम्प्लीमेंट करे तो उसी का डार्कर टोन मैंने लिया हुआ है, ठीक है। और इसका जो मैंने शेडो फेड आउट लुक बनाया था वो बहुत ही सिंपल है बनाना। आपको बेसिकली मेक श्योर करना है कि आपका जो इमेज है वो स्मार्ट ऑब्जेक्ट रहे। फिर आपको एक लेयर मास्क ऐड कर देना है, लेयर मास्क सिलेक्ट करना है, फिर ग्रेडियंट टूल सिलेक्ट करना है और मेक श्योर करना है कि जो ग्रेडियंट टूल है उसका जो ग्रेडियंट है वो वाइट एंड ब्लैक हो। ब्लैक मतलब वहाँ से वो इरेज होगा और वाइट मतलब वो प्रिजर्व रहेगा, उसके जो पिक्सल्स है बेसिकली वो। तो इस तरीके से, तो इस तरीके से मैंने जो फेड आउट लुक था वो बना दिया था। बहुत ही सिंपल, आपको ग्रेडियंट शेडो वगैरह, आपको वो शेडो वगैरह ऐड करने की बिल्कुल भी इस तरीके से ज़रूरत नहीं है। बहुत ही डिस्ट्रक्टेबल मेथड है ये। कैसा है, आप कभी भी जाकर यहाँ पर ग्रेडियंट टूल जाकर सिलेक्ट कर सकते हो, कभी भी एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। बहुत ईजी और फ्लेक्सिबल हमें ट्राई करना है ना, हमारा जो भी डिज़ाइन होना वो एकदम फ्लेक्सिबल हो, ताकि अगर कोई भी समझो समझो मान लीजिए आप किसी क्लाइंट के लिए कोई डिज़ाइन बना रहे हो, वो जब भी आपको कोई चेंजेस देगा तो आप काफ़ी ईजिली कर पाओगे। तो हमेशा डिज़ाइन करते वक्त चीज़ों को काफ़ी सेपरेटेड और काफ़ी सेग्रीगेटेड रखो, मतलब काफ़ी ऑर्गेनाइज रखो, ताकि बाद में चेंजेस करने आपको काफ़ी आसानी हो। ओके, तो इसी वे में मैंने यहाँ पर इसे ऐड कर दिया था। और फिर फिर इसमें मैंने थोड़ा बहुत कलर करेक्शन किया, क्योंकि ये मुझे बहुत ज़्यादा वाइट और बहुत लेम लग रहा था मतलब, तो हल्का सा मैंने कलर टोन इसका चेंज किया बाय यूजिंग कर्व्स। फिर मैंने इस पर एक लेवल्स का एडजस्टमेंट लेयर डाला, जिससे इसका जो कॉन्ट्रास्ट है वो थोड़ा और बढ़ जाए इस तरीके से। So this is before and this is after, T shirt का specifically. So this is nice. फिर मैंने ऐड किया ये रिम लाइट, जिससे और ये प्लेयर हाईलाइट हो जाता है। और इसे ऐड करना बहुत, इसे बनाना एक्चुअली बहुत सिंपल है। आपको बस जाना है यहाँ पर एडजस्टमेंट लेयर, सॉलिड कलर, फिर आपको जो भी कलर यहाँ पर सेलेक्ट करना है कर सकते हो। यहाँ पर ये क्लिप मास्क हो रहा है इसलिए ऐसा दिख रहा है, नॉर्मली ये कुछ ऐसा दिखेगा। फिर आपको सिंपली उसे क्लिप मास्क कर देना है ऑल्ट होल्ड करके। एंड फिर हमें क्या करना है, इसे इन्वर्ट कर देना है। तो लेयर मास्क को सिलेक्ट करो, I think control I is for invert, yes. फिर बी प्रेस करना है ब्रश टूल सिलेक्ट करने के लिए और मेक श्योर करना है कि फोरग्राउंड कलर वाइट हो। एंड बट इस तरीके से आपको बस यहाँ पर पेंट कर देना है। अभी तो मैं बहुत रफली कर रहा हूँ, बट इसी वे में मैंने उस हाईलाइट्स को बनाया था। बेसिकली आपको ब्रश को बहुत छोटा रखना है और ध्यान से ना इसके एजेस पे इस तरीके से पेंट करना है। और ये मेथड मैंने एक्चुअली बेनी प्रोडक्शन के एक वीडियो में देखी थी, काफ़ी अच्छी मेथड है ये और काफ़ी यूज़फुल लगी मुझे।
और इसकी बेस्ट चीज़ क्या है ना कि आप कभी भी कलर चेंज कर सकते हो, तो इट्स नॉन डिस्ट्रक्टिव। अगर मुझे कोई भी दूसरा कलर ऐड करना है तो बहुत ईजिली मैं ऐड कर सकता हूँ। और मैं थंबनेल्स में भी ये टेक्निक बहुत बार यूज़ करता हूँ, बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। सो, यही टेक्निक से मैंने इसकी जो रिम लाइट है वो बनाई थी। ये देख सकते हो, ये पूरी रिम लाइट। ऑल राइट, और इसे क्लिप मास्क कर देंगे। फिर मैंने एक और डुप्लीकेट इसका बनाया और कुछ हल्के हाथों से कुछ ब्रश स्ट्रोक्स यहाँ वहाँ ऐड किए, जिससे वो ऐसा लग रहा है कि लाइट है वो पीछे से आ रही है इस पर्टिकुलर एरिया से। फिर हमने ऐड किया जो लोगो है जो आपने यहाँ पर ऐड किया है। तो कॉम्पोजिशन मैंने ट्राई किया है कि जितना सेम रख सकूँ उतना सेम रखूँ। और फिर हमने क्या ऐड किया, फिर हमने ऐड किया यहाँ पर ये लोगो और ये logo as well. So this is also similar. फिर हमने ऐड किया एक लेंस फ्लेयर। आपने यहाँ पर एक अलग लेंस फ्लेयर यूज़ किया है, मैंने अलग एक गूगल से सिंपली डाउनलोड किया PNG image of a lens flare और वो यूज़ किया है। एंड फाइनली मैंने कॉन्फेटी ऐड की। कॉन्फेटी मैंने अलग ऐड की, आपने एक अलग ली है, बट मैंने वो नहीं लिया। मैंने अगेन गूगल से बस मैंने सर्च किया है कॉन्फेटी PNG इमेज और ड्रैग एंड ड्रॉप किया है। और कॉन्फेटी को कलर करने के लिए हमने इसका ह्यू एंड सैचुरेशन इस पर एक ऐड किया। यहाँ पर जाकर आपको सिंपली बस ह्यू एंड सैचुरेशन ऐड कर देना है। और ये प्रॉपर्टीज़ मैंने सिलेक्ट किए, तो मैं जो भी कलर देना चाहूँ कॉन्फेटी को बहुत ही ईजिली यहाँ से दे सकता हूँ कुछ ऐसे। फिर हम जो सैचुरेशन है उसे कम ज़्यादा कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, एंड फिर लाइटनेस भी कम ज़्यादा कर सकते हैं कुछ ऐसे। And finally to top it all off added a final curves adjustment layer, जो मुझे लगा अननेसेसरी है वैसे तो, but yes that is how I redesigned this particular e sport banner up banner या poster, I am not really sure, but yeah this was also quite challenging for me. ऐसे जैसे मैंने ब्रेकडाउन मेथड से आपको बताया तो आपको लगा कि कितना सिंपल है, बट इसको फिगर आउट करने के लिए ना कि ये डिज़ाइन इसमें सही बैठेगा, काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया मुझे, क्योंकि मुझे ऐसे टाइप के डिज़ाइंस में ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। तो ऑब्वियसली हो सकता है इसमें बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स भी हो। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा ये डिज़ाइन या इसमें क्या और चीज़ें इंप्रूव की जा सकती है। So that is a wrap guys. I hope आपको आज का ये Fix My Design का एपिसोड पसंद आया होगा। और अगर आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो डोप डॉट मोशंस और Nikhil Pawar पे। सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। एंड इन केस अगर आपको इंटरेस्ट है आफ्टर इफेक्ट्स सीखने में फ्रॉम स्क्रैच, तो मैंने एक full fledge After Effects course बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और yeah, so with that said, I will see you guys in the next video. Till then, take care and always stay raw, stay creative. Peace out.